हलो फ्रेंड्स आजे आपने स्टार्ट करवा जहे रहा छे जी टी यू डिपलोमा सेमेश्टर वन मैथेमेटिक सब्जेक जैनों सब्जेक कोड छे 4300001 सो सौथी बेला आपने स्टार्ट करवा जहे रहा छे यूनिट नंबर 2 ट्रिग्नोमेट्री टोटल मार्क्स छे 14 जेनी अंदर सिलेबस नी अंदर छे यूनिट्स ओफ एंगल्स ट्रिग्नोमेट्री फॉंक्शन अलाइड औन कंपाउंड अंगल्स मल्टिपल सब मल्टिपल ग्राफ अफ साइन अन कोसाइन पिरियोडिक ट्रिग्नोमेट्री फॉंक्शन सम अन फेक्टर फॉर्मिला इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री फॉंक्शन जे ट्रिग्नोमेट्री चेप्टर छे ये टोटल कितला मार्क्स नू छे जीटियो नी एक्जाम नी अंदर 14 मार्क्स न रेडियन आजे टोपिक छे युनिट्स ओफ एंगल्स आजे टोपिक छे युनिट्स ओफ एंगल तेमा थी जिट्यूनी एक्जामनी अंदर 1 मार्क्स अथ्वा 2 मार्क्स नो क्वेश्चन पुछावनी सक्क्यता छे 1 मार्क्स नो क्वेश्चन कही रिदह पुछाव से सो जनरली तमने डिग्रि नी अंदर अंगल आपे लो अशे और ये युनि तमने रेडियन नी अंदर कन्वर्ट करवानू अशे अथ्वा तो रेडियन नी अंदर अंखल आपै लो अशे अन्य एन्य आपड़े convert करवानू अशे degree नी अंदर सो आप 1 marks नो question छे अन्य 2 marks नी अंदर कोई problem type question आपेलो अशे अन्य एन्य आपड़े solve करवानू रेशे सो सवती पेल्लू जे छे convert degree measures into radians means first topic आपड़ो छे आपड़े convert करवानू छे degree to radians सो कोईपन degree to radians करवू होई तो आपड़े multiplied से ना थी करीशू multiplied आपड़े value ने करीशू 5 by 180 अगिन मुएकवा repeat करू छू कि ज्यारे आपड़े degree to radians convert करवू होई त्यारे आपड़े multiply कई value थी करीशू 5 by 180 अन्य ज्यारे radians 2 degree convert करवानू थाई त्यारे आपड़े a value ने multiply करीशू 180 by pi सो आप 2 topic not down करी लेशू ज्यारे degree to radians convert करवानू छे त्यारे आपड़े multiply करीशू 5 by 180 अन्य ज्यारे radians 2 degree आपड़े convert करवानू छे त्यारे आपड़े multiply करीशू 180 by pi अगिन ज्या degree छे एक डिगरी किटली मिनिट्स ने अंदर divide थसे 60 मिनिट्स त्यारे आपड़े कही रीते लखी सक्के 1 degree is equal to 60 मिनिट्स अई आपड़े एक वार डैस करीशू तो यहने आपड़े कही रीते रीड करीशू मिनिट्स 1 degree is equal to 60 मिनिट्स और मिनिट्स दिवाइदे इंटो 60 सेकन्न तован मिनिट्स इफ्चन तो ना आपड़े याद राखी शूं सो 1 माक्स माटे आपणे याद राखू बर से degree to radiant convert करवा माटे pi by 180 थी multiply करीशू radiant to degree convert करवा माटे 180 by pi थी multiply करीशू और next आपणे याद राखीशू 1 degree is equal to 60 minute and 1 minute is equal to 60 second सो आटला topic तम्हें तमारी notebook नी अंदर note down करी रेजू हवे आपणे स्टार्ट करीशू numerical convert degree measures into radians मींस यहाँ आपणे degree नी अंदर एंगल आपेला छे और आपणे आपणे convert करवानू छे रेडियन नी अंदर सो फ़र्स्ट क्वेस्चन छे 25 डिग्री तो आपणे आगल जोयू के जारे degree नी अंदर कोई एंगल होई आपणे रेडियन नी अंदर convert करवानू होई तो आपणे कई value थी multiply करवानू छे πाई बाई 180 आपणे 25 ने πाई बाई 180 थी multiply करी देशू हवे आपणे आपणे solve करीशू सो 5 y's are 25 एंड 180 डिवाइड बाई 5 सो 180 डिवाइड बाई 5 केटला थाई जाए सेही या देट इस 36 सो आपणे फाइनल आंसर केटलो थायो देट इस 5 πाई डिवाइड बाई 36 सो आरी ते जारे degree to radian कनवर्ट करवा होई तो आपणे multiply करवाना छे πाई बाई 180 सेकंड नुमेरिकल जोई है सेकंड नुमेरिकल नी अंदर value केटली छे 60 डिग्री खुबज easy numerical छे 60 डिग्री ने आपणे radian नी अंदर कनवर्ट करवानू छे तो degree to radian छे आपणे multiply करीशू πाई बाई 180 अगेन 00 कट 6 रिजा 18 सो आपणे आंसर किटलो आए गयो that is pi by 3 सो 60 डिग्री ना किटला radian थाया that is pi by 3 radian खुबज easy numerical छे चलो next numerical ट्राइ करिए 225 डिग्री ने आपणे radian नी अंदर कनवर्ट करवाना छे सो 225 multiply pi by 180 चलो 225 divided by 5 किटला थाशे that is 45 सो अहिएं में 5 थी डिवाइड करिया 45 सो डिनोम्नेटर ने पन 5 थी डिवाइड करिशू that is 180 divided by 5 so that is 36 अहिएं जो 6 plus 3 that is 9 means 3 थी पार्ट चाल से similarly 4 plus 5 that is 9 so 3 थी पार्ट चाल से that means 45 divided आपणे 3 करिए तो आपड़ा आंसर किटला आउसे that is 15 सो यहां आपड़ा आउसर आई जासे 15 36 ने आपड़े 3 थी डिवाइड करिए तो आपड़ा आंसर किटला आई जासे that is 12 सो यहां आपड़ा आंसर आउसे 12 अगिन 3 थी पार्ट चाल से that means 3 5 जा 3 4 जा सो आपड़ा फाइनल आंसर किटलो देऊ that is 5 pi by 4 सो आरी ते आपड़े simple 1 marks नो question पुछी सकाए degree to radian convert करू आपड़े simply किटलो याद राखवानू छे degree to radian convert करू होए तो multiply pi by 180 चलो हवे आपड़े प्रेक्टिस करीशू radian to degree मा convert करू होँ छे तो आपड़े multiply कई value थी करू होँ छे that is 180 by pi so first question छे pi by 15 so pi by 15 ने आपड़े degree नी अंदर convert करू होँ छे so pi by 15 multiply कई value थी आपड़े multiply करीशू radian to degree छे that means 180 by pi so 180 by pi थी आपड़े multiply करीशू चलो 5 pi pi cancel 180 by 15 180 divided by 15 so that is 12 so 180 divided by 15 that is 12 so आपड़े आंसर कितलो आए गयो that is 12 degree हुबज इसी question छे simple याद राखो radian to degree convert करू हो छे अगेन 5 pi by 3 radian नी अंदर आपणने गिवन छे आपड़े degree नी अंदर convert करू छे so आपड़े multiply करीशू 180 by pi अगेन pi pi cancel out 3 6 जा 18 so या उसे 60 so 60 multiply 5 that is 300 so आणसर कितलो आए गयो 300 degree next जे numerical छे 11 by 16 minute अने second नी अंदर कही रिदे convert थाई ये आपड़े discuss करीशू so 11 by 16 छे पहला तो आपड़ी method प्रमानेच जाओ 11 by 16 छे so 11 by 16 multiply 180 by pi okay then 180 multiply 11 that is 180 multiply 11 that is 1980 980 so या आणसर कितलो आउसे 1980 divided by 16 अने pi नी वैल्यू आपड़ने खब छे pi नी वैल्यू कितली होई that is 22 by 7 so denominator नो denominator क्या जतो रहाशे numerator नी अंदर so आपड़ी जोड़े वैल्यू कितली थाई that is 1980 multiply आगर आपड़े value कितली आई थी that is 1980 denominator नो denominator जतो रहे से numerator नी अंदर so 1980 multiply 7 divided by value हती 16 multiply 22 so याँ आपड़े लखी सू 16 multiply 22 then 1980 छे so 1980 divided by 2 कितला थाई that is 990 so याँ आपड़े 2 थी divide करिया so 990 फरीवाद 22 ने आपड़े 2 थी divide करिये that is 11 next again 990 ने आपड़े 2 थी divide करिये तो किटलू थाशे 495 so याँ आपड़ी जोड़े value आई जाशे 495 16 ने आपड़े divide करिये so value कितली आई जाशे 2 थी divide करिये that is 8 now आपड़ी जोड़े जे 495 छे multiply आपड़े किटला करिये दे इसू that is 7 so 495 multiply 7 that is 3 4 6 5 3 4 6 5 divided by 88 so 3 4 6 5 divided by 88 that means आपड़ो आँसर कितलो आई जाशे आने आपड़े divide करिये जो so 39 and answer आउसे 3 by 8 that means तमें 39 multiply 8 करो तो किटलो आँसर आउसे that is 3 1 2 plus 3 करो means answer किटलो आई जाशे that is 3 1 5 so 3 1 5 divided by 8 3 4 6 5 divided by यहां तमें करसो 11 that means यहां तमारो answer किटलो आउसे 3 1 5 आणे 88 ने 11 थी divide करसो तो answer किटलो आउसे 8 that means 3 1 5 divided by 8 करो तो आपना answer किटलो आई जाशे that is 39 3 by 8 जो हवे 39 जे छे ए whole number छे that means 39 आपड़े 12 लखी देशू अंदर किटली value remaining रही that is 3 by 8 so 3 by 8 ने आपड़े सउथी पिला minute नी अंदर convert करवा छे that means आपड़े multiply कई value थी करीशू 60 so minute नी अंदर convert करिया that means अहीं आपड़े 1 dash राखी देशू चलो next tip नी अंदर आपड़े कई value करीशू 60 divided by 2 that is 30 and here 8 divided by 2 that is 4 again अहीं किटला आउसे 15 अन अहीं किटला आउसे 2 that means आपड़े जोड़े value किटली रहे remaining 39 degree 15 multiply 3 that is 45 divided by 2 minute 45 divided by 2 किटला थासे तो एना आपड़े कही रित लखी सकीशू 39 degree 45 by 2 22 1 by 2 22 multiply 2 that is 44 44 plus 1 that is 45 45 divided by 2 आपड़े कही रित लखी सू 22 1 by 2 minute हवे next step ने अंदर आपड़े प्रोसेस हूं करीशूं 39 22 minutes again whole number छे तो आपड़े इने 12 लखी देशूं so 39 degree 22 minutes हवे 1 by 2 ने आपड़े 2nd नी अंदर कनवर्ट करीशूं so 2nd नी अंदर कनवर्ट करवा माटए अपड़े अगें सेना थी multiply करीशू 60 थी 60 seconds so आपड़े जोड़े आंसर किटलो थाय गयो यहां किटलो थाय यह से 30 30 multiply 1 that is 30 seconds so final answer आपड़े जोड़े किटलो आयो that is 39 degree 22 minutes 30 seconds so यहां दमारू 1 marks नाउं जे numerical पुछावनी सक्केदा छे degree to radian कनवर्ट करो अथवा तो radian to degree कनवर्ट करो ए complete थाय गयो छे next जे 2 marks नी अंदर numerical पुछावनी सक्केदा छे तो यहनी माटे आपड़े एक equation याद राखी सू theta is equal to l by r equation करो छे theta is equal to l by r theta that means angle अने angle नो SI unit करो हतो radian so आए equation नी मदद थी आपड़ने जे angle मर से always काया unit नी अंदर असे radian नी अंदर सामेनी साइड छे L that means length of an arc and R that is radius so आए equation याद राखवानू छे theta is equal to l by r theta that is angle in radian, L that is the length of an arc and R that is the radius आना related आपड़े एक numerical करीशू आना related आपड़े एकद numerical करीशू काया के पूछावनी सक्केता एटली बदी छे नई पन जे degree to radian, radian to degree छे, ते पूछावनी सक्केता सौथी वधार है छे, आ टाइपना numerical पूछाए, तो maybe तमाए equation त्या पूट करशो, तो easily answer आई जास, means एकड़ equation याद राखवानू छे, theta is equal to L by R हवे आपड़े numerical solve करीशू, तो यह numerical नियंदर गिवन छे, find the angle substrate at the center of a circle of radius 100 cm by an arc of length 22 cm यह आपड़े angle find करवानों छे, तो सवथी पेल आपड़े लखीशू theta, then आपणने गिवन छे, के radius किटली गिवन छे, that is 100 cm, so r is given 100 cm and arc of length that is L, so L given छे, 22 cm so यह आपड़े theta find करवानों छे, अने r अने l नी value गिवन छे, so सवथी पेल आपड़े equation करीशू, that is theta is equal to L by R, घणाने वो question था से, के यह cm to meter convert करवा पड़से, तो यहीं माटे एक simple trick छे, के बन्ने unit यहां जो सरखा आसे, means, बन्ने unit काया आसे, बन्ने cm and cm छे, that means, यहने तम्हें meter नी अंदर convert करसो, तो 100 in to 10 raise to minus 2 थासे, अने 22 in to 10 raise to minus 2 थासे, means, 10 raise to minus 2 numerator अने denominator माधी cancel out था जासे, that means, आपड़े, त्या unit conversion जरूरी नथी, अगें, जो यहां एक unit cm, एक unit meter नी अंदर होत, तो आपड़े cm to meter convert करवा पर से, सो यह simple आपड़े value पूट करीशू, theta is equal to l नी value किटली छे, that is 22 and r नी value किटली छे, that is 100, so 22 by 100, अटला हूं थे यह से, that is radian, कारणके आपड़े equation मा जो यहां दुकें यहां, जे unit वो पूछा से के तमने angle जे छे degree मा फाइन करवानू के से, तो अगिन जे आपड़े, आगल जे प्रमाण method कर, radian to degree एज रिते तमारे यहां convert करवा पर से, so आ question यह अंदर आपड़ने वो कोई specify कर यू नथी that means आपड़े theta directly किटलो लखे देशू, that is 22 by radian so आजना लिक्चर मा आपड़े सिख्या के, कई रीते आपड़े degree to radian convert करीशू अने कई रीते आपड़े radian to degree convert करीशू so, and equation आपड़े याद राख्यू, that is theta is equal to L by R so first topic जे आतो first topic trigonometry ने अंदर करवा आतो that is unit of angles तो आ जे topic छे एमा थी one marks नू पूछावनी सक्यता छे अथवा कोई numerical पूछाए तो ए जे numerical छे equation based हसे, that is theta is equal to L by R, अना आ type नो जे numerical छे two marks मा पूछाए सक्ये next lecture नी अंदर आपड़े discuss करीशू trigonometric function so, आरी ते आपड़े दरिक topic ने एक अना वीशू, so, चैनल ने subscribe ना करी होई, तो please चैनल ने subscribe करो, और तमारा बद्दा friends साथ है एक वीडियो ने share करो Thank you